किसान भाइयों, अदरक की फसल बड़ी हो या छोटी हो, उसमें खरपतवार की समस्या हमेशा बनी रहती है। खरपतवार ज़्यादा से ज़्यादा होता है और उसको निकालने में काफ़ी ज़्यादा हमें लेबर लग जाती है या फिर हमारी फसल पर उससे रोग वगैरह भी थोड़ी ज़्यादा मात्रा में आते रहते हैं। तो बहुत सारे किसान भाइयों के कमेंट आ रहे थे कि अभी अदरक की जो बड़ी हुई फसल है, जो बड़ी फसल है, उसमें हमें कौन सी खरपतवार नाशक दवाई का उपयोग इसके अंदर करना चाहिए। तो यही हम आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं। वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा और इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। अगर आप सही तरीके से नहीं समझेंगे तो मुझे लगता है कि आपको जानकारी अधूरी मिलेगी और अधूरी जानकारी अगर आप लेंगे तो आपकी फसल का थोड़ा सा नुकसान इस वीडियो के अंदर हो सकता है। तो जानकारी को अच्छे से समझिएगा और फिर जाकर दवाइयों का उपयोग कीजिएगा। तो किसान भाइयों, अभी अदरक आप देख सकते हैं कि हम खरपतवार को नियंत्रण करने के लिए इस विधि से अदरक लगाते हैं। तो किसान भाइयों, ज़्यादातर किसान भाई बेड विधि से अदरक की खेती करते हैं और जो किसान भाई हमारे वीडियो शुरुआत से देखते आ रहे हैं तो उनको मैंने बताया हुआ था कि हमने यहाँ पर नाली विधि से अदरक की खेती की है, क्योंकि हमने नालियों में बुआई की है और इसकी जो बीच की दूरी है वो डेढ़ फीट के लगभग रखी गई है। तो इसमें अभी आप देख सकते हैं काफ़ी जगह है। इसमें अभी हम एक से दो बार और खुरपा चलाएंगे। हर पंद्रह दिन के अंदर हम इसमें खुरपा चलाते हैं, जिससे कि इसमें खरपतवार की समस्या हमें बहुत कम होती है। और अभी इसमें मिट्टी चढ़ाना और भी बाकी है। पहले यहाँ पर गड्ढा हुआ करता था, यानी कि यहाँ पर नाली थी और ये उभरा हुआ हिस्सा था। अभी यहाँ पर उभरा हुआ हिस्सा हो गया है, मिट्टी हमने काफ़ी अच्छे से चढ़ा दी है, लेकिन अभी हम और भी इसके अंदर मिट्टी चढ़ाने वाले हैं। तो अभी हम इसमें खुरपा चलाएंगे तो ये जो छोटी-छोटी घास आपको दिख रही है काफ़ी अच्छे से नियंत्रण हो जाएगी। तो नाली विधि से लगाने का सबसे बड़ा बेनिफिट यही होता है कि इसमें आपको खरपतवार की ज़्यादा समस्या नहीं आती है। और जो किसान भाई बेड विधि से करते हैं उनको खरपतवार की समस्या काफ़ी ज़्यादा आती है। तो किसान भाइयों, जब भी अदरक में खरपतवार होती है तो इसमें कई प्रकार की खरपतवार हो जाती है। जैसे कि ये जो आप खरपतवार देख रहे हैं, ये है सकरी पत्ती वाली खरपतवार, ठीक है। तो इस तरीके की सक-, सकरी पत्ती की खरपतवार को तो आप काफ़ी अच्छे से नियंत्रण कर सकते हैं, बिना अदरक को नुकसान पहुंचाए आप इसको नियंत्रण कर सकते हैं। एक बार, दो बार, कितनी भी बार आप दवाई इसमें डाल सकते हैं। जिसके लिए आप अदामा कंपनी की एजिल का, टर्गा सुपर का या वीप सुपर का उपयोग इसमें कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप अदामा कंपनी की एजिल का ही उपयोग करें। तीस एम एल प्रति पंद्रह लीटर पानी के साथ आपको मिलाकर स्प्रे कर देना है। इस तरीके की सकरी पत्ती वाली जो भी घास होगी काफ़ी अच्छे से control होगी। अगर घास ज़्यादा बड़ी है तो आप पैंतीस एम एल भी ले सकते हैं पंद्रह लीटर पानी के साथ। तो इस तरीके से आप सकरी पत्ती वाली घास को नियंत्रण कर सकते हैं। दूसरी घास आती है इसमें चौड़ी पत्ती वाली, जैसा कि आप देख रहे हैं इस प्रकार की चौड़ी पत्ती वाली खरपतवार आ जाती है। इस तरीके की चौड़ी पत्ती वाली खरपतवार होती है।
तो इस तरीके की खपतवार को नियंत्रण करने के लिए आप ले सकते हैं डाउ कंपनी की गोल को। लेकिन गोल आपको किस तरीके से डालना है, आपको इस नाली के बीचों बीच जो आपका पंप का नोजल होगा उसमें आपको केप लगाकर इसमें बिल्कुल नीचे नीचे डालना है, पत्तियों पर बिल्कुल भी गिरने नहीं देना है। अगर पत्तियों पे गिरती है तो गोल आपकी अदरक की पत्तियां जला देगी, ख़राब कर देगी। इसलिए आप अगर गोल का उपयोग कर रहे हैं या फिर गोल एजिल का कॉम्बिनेशन का उपयोग कर रहे हैं तो बिल्कुल नीचे नीचे करें, पत्तियों पर बिल्कुल भी आपको दवाई नहीं गिरने देना है। तो गोल आपको 10 एम एल प्रति 15 लीटर पानी के साथ मिलाकर उपयोग करना है। तो इस तरीके से आप गोल का भी उपयोग इसके अंदर कर सकते हैं। किसान भाइयों, इस तरीके की चौड़ी और सकरी दोनों प्रकार की खरपतवार को अगर आप एक साथ नियंत्रण करना चाहते हैं तो उसके लिए आप ज़्यादातर जो आलू में खरपतवार नाशक दवाई यूज़ होती है जिसका नाम है मेट्रीविजन, जो कि आपको दुकानों पर टाटा मेट्री के नाम से आसानी से मिल जाएगी, तो उसका उपयोग भी आप अदरक पर चाहे तो कर सकते हैं। लेकिन उपयोग करने से पहले आपको मैं ये बता दूं कि अदरक पर भी वो थोड़ा सा इफेक्ट करेगी, अदरक हल्का सा पीला हो जाएगा और उसका उपयोग आपको ज़्यादा अधिक मात्रा में नहीं करनी है। जब आपके खेत में कहीं-कहीं पर घास दिखे और इस तरीके की छोटी घास हो तब ही आपको उसका उपयोग करना है, क्योंकि छोटी घास रहेगी तो आप अगर कम दवाई भी डालेंगे तो वो अच्छे से control हो जाएगी। घास बड़ी हो जाती है फिर आप ज़्यादा मात्रा में दवाई डालती है तो उससे क्या होता है कि खरपतवार के साथ ही वो आपकी फसल को भी इफेक्ट करता है। तो आप मेट्रीविजन का उपयोग कर सकते हैं। हमारे यहाँ पर बहुत सारे किसान भाई मेट्रीविजन का उपयोग करते हैं और 100 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप उसको डाल सकते हैं। 100 ग्राम आप मार्केट में लेंगे तो आपको 100 ग्राम की पैकिंग में वो मिल जाएगा, जो कि आप एक एकड़ में उसका उपयोग कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, आप पहले अगर दवाई डाल रहे हैं तो उसका उपयोग यानी कि उसको आप प्रैक्टिकल करके देख लीजिए, पहले एक दो लाइन पर उपयोग करके देख लीजिए। अगर आपको सही लगता है फिर जाके आप उसका उपयोग पूरे खेत में कीजिएगा। हम ये नहीं कहते कि आप पूरे खेत में आग बंद करके डाल दीजिए, क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपकी फसल ख़राब हो या फिर आपकी जो मेहनत हो वो उस पर कोई फ़र्क पड़े। तो आप पहले एक दो क्यारी पर उपयोग करके देख लीजिए, अगर आपको अच्छा रिजल्ट मिलता है तब जाके आप पूरे खेत में उसका उपयोग कर सकते हैं। तो यही छोटी सी जानकारी हम आज की वीडियो में देने वाले थे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। जय जवान जय किसान, धन्यवाद।